Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ onion tomato sandwich की Recipe शेयर कर रही हूँ, जो कि झटपट से बन जाता है। बहुत ही हेल्दी होता है। आप इसे ब्राउन ब्रेड के साथ बनाएंगे तो काफ़ी हेल्दी रहेगा ये। मैंने इसे ब्राउन ब्रेड के साथ ही बनाया है, तो ये बहुत हेल्दी Recipe है। टमाटर और प्याज से बना हुआ सैंडविच है, जो कि झटपट बन जाता है और बहुत ही क्रिस्पी बनता है। इसे क्रिस्पी बनाने के लिए कुछ टिप्स शेयर करूँगी। ये देखिए, बहुत ही अच्छा सैंडविच हमारा बन के तैयार हुआ है। झटपट से बनने वाली इस Recipe को देख लेते हैं किस तरीके से इसे बनाया जाता है। onion tomato sandwich बनाने के लिए मैंने एक बड़े साइज़ का टमाटर और एक बड़े साइज़ की प्याज को फाइन चॉप कर लिया है, बारीक चॉप कर लिया है। दो हरी मिर्च बारीक चॉप की हैं, थोड़ा सा हरा धनिया ले लिया है बारीक चॉप करके। मैंने ब्राउन ब्रेड का यूज़ किया है, आप चाहें तो वाइट ब्रेड ले सकते हैं, लेकिन ब्राउन ब्रेड या आटे की ब्रेड से आप बनाएंगे तो काफ़ी हेल्दी रहता है ये। तो इसके साथ ही हमें चाहिए थोड़े से मसाले और चीज़ स्लाइस, ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास हो तो आप ऐड कर लें, नहीं हो तो आप टमाटर और अनियन से ही बना सकते हैं। थोड़ा सा बटर लगेगा। इसके साथ ही मैं आपको मसाले भी बता देती हूँ, मसाले क्या लगेंगे इसमें। चिली फ्लेक्स एक छोटी चम्मच और आधा छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर, कुटी हुई काली मिर्च चाहिए हमें। बस यही मसाले हम इसमें डालेंगे, बाकी कोई चीज़ हम इसमें नहीं डालेंगे। और ये हमारा onion tomato sandwich बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होगा। हमारा ये onion tomato sandwich जो है बहुत ही क्रिस्पी होगा, बिल्कुल भी सॉगी नहीं होगा अंदर से भी। और उसके लिए मैं आपके साथ कुछ टिप्स शेयर करूंगी जिसकी वजह से हमारा सैंडविच एकदम क्रिस्पी बनेगा, बिल्कुल भी सॉगी नहीं बनेगा। तो इन सारी चीज़ों को आपस में मिक्स कर लेंगे। तो मैं एक साथ इनको कर लेती हूँ, आप चाहें तो छोटे बाउल में इसको मिक्स कर लें या प्लेट में ही आप इसको इस तरीके से मिक्स कर सकते हैं। बहुत ही आसानी से ये मिक्स हो जाता है। इसके साथ ही हम इसमें डाल लेते हैं कुटी हुई काली मिर्च का पाउडर। काली मिर्च को क्रश करके भी डाल सकते हैं। और यहाँ पे मैंने लिए चिली फ्लेक्स एक छोटे चम्मच। हमने इसमें हरी मिर्च का भी यूज़ किया है, तो हमारा ये सैंडविच काफ़ी स्पाइसी बनेगा। अगर बच्चों के लिए आप बना रहे हैं तो आप हरी मिर्च को अवॉइड कर सकते हैं, हरी मिर्च ना डालें। अगर अपने लिए बना रहे हैं, स्पाइसी खाना चाहते हैं तो इसी तरीके से बनाएं। कम स्पाइसी खाना चाहते हैं तो हरी मिर्च को अवॉइड कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमने मिक्स कर लिया। हमने अभी इसमें नमक नहीं डाला है, नमक हम इसमें बाद में डालेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने ले लिया है एक नॉन स्टिक तवा, इसके ऊपर मैं ब्रेड स्लाइस को इस तरीके से सेक लेती हूँ। ब्रेड स्लाइस सेकने के लिए रखी है, हम इसे एक साइड से ही सेक के तैयार करेंगे। तो मैंने दो एक साथ रख दी हैं, तो जिससे जल्दी हमारा काम हो जाएगा। देखिए हमारी ब्रेड स्लाइस एक साइड से सिक चुकी है, इसको इतना ही सेकेंगे, हम इसको निकाल लेते हैं। तो एक एक करके हम दोनों स्लाइस को निकाल लेते हैं। ये देखिए अच्छी सी क्रिस्पी हो गई नीचे की साइड से। इतना ही सेकना है इसे, इसे ज़्यादा नहीं सेकना है। इसी तरीके से बाकी ब्रेड को भी सेक के तैयार कर लेंगे।
तो यहाँ पे देखिए हमने जो सेक के ब्रेड तैयार की है, इसको हम इस साइड से रखेंगे और ये दूसरी वाली है उसको हम इसके ऊपर रखेंगे। तो जिस साइड से हमने सेकी है उसे हम ऊपर की साइड रखेंगे, उस पर हम फिलिंग रखेंगे जो हमने फिलिंग तैयार की है। इसमें आधा छोटी चम्मच से थोड़ा सा कम नमक डाल लेते हैं। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें। चीज़ स्लाइस डालेंगे तो उसमें भी नमक होता है, इसलिए कम ही नमक डालें। नमक हमें जब डालना है, जब हम फिलिंग भरेंगे सैंडविच के अंदर स्टफिंग करेंगे, उसी टाइम पे हमें नमक डाल के इसको मिक्स करना है। हम पहले से इसमें नमक डाल के रख देंगे तो हमारा जो सब्जियाँ हैं वो पानी छोड़ देंगी और हमारा सैंडविच जो है सॉगी बनेगा। जो हमने सेक के ब्रेड तैयार किया है उसकी वजह से भी हमारा जो सैंडविच है वो सॉगी नहीं होगा, बिल्कुल भी गीला नहीं होगा अंदर से। तो बस इसको इस तरीके से स्टफिंग भर लेंगे हम इसके ऊपर जितनी आपको स्टफिंग चाहिए। और उसके बाद आप इसमें चीज़ स्लाइस लगा सकते हैं या आपको चाहिए तो आप इसे इसी तरीके से आ, बना सकते हैं। बिना चीज़ स्लाइस के भी आप इसे बनाएंगे तो बहुत टेस्टी बनता है। तो मैं यहाँ पे एक चीज़ स्लाइस के साथ बना रही हूँ, एक बिना चीज़ स्लाइस के बनाऊँगी क्योंकि टमाटो onion sandwich वैसे भी बहुत अच्छा लगता है। तो हमने जिस साइड से सेका है ब्रेड को उसी साइड से हम पलट के लगा देंगे और ऊपर हम थोड़ा सा बटर लगा लेंगे इसके। तो हमने ऊपर ब्रेड के बटर अप्लाई कर लिया है। अब इसको हम सेकने के लिए चलते हैं। सेकने के लिए नॉन स्टिक पैन में हम इसको उल्टी साइड से, जिस साइड से हमने ब्रेड पे बटर अप्लाई किया है उस साइड से रख देंगे। और ये थोड़ा सा ये स्टफिंग गिर गई है, इसको हटा देंगे, नहीं तो ये जल जाएगी और फिर हमारा सैंडविच ख़राब हो जाएगा। इसको हटा देते हैं और इसको बिल्कुल स्लो मीडियम फ्लेम पे सेकने देते हैं। दो से तीन मिनट इसको अच्छे से सेकेंगे जब तक ये अच्छे से क्रिस्पी नहीं हो जाता और हमारी जो चीज़ है वो बिल्कुल मेल्ट नहीं हो जाती, तब तक हम इसे सेक लेंगे। और ऊपर से हम इसमें बटर अप्लाई कर देंगे जिससे हम दूसरी साइड से सेकेंगे तो हमारा सैंडविच जो है दूसरी साइड से भी बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार होगा। मिनट सेकने के बाद हम इसे पलट के दूसरी साइड से सेक लेंगे। तो हम नीचे की साइड से एक बार देख लेंगे कि हमारा ये सैंडविच क्रिस्पी हुआ है कि नहीं। अगर क्रिस्पी हो गया है तो इसको पलट के हम दूसरी साइड से सेक लेंगे। थोड़ा सा प्रेस करते हुए, दबाते हुए इस तरीके से सेकेंगे जैसे हमारा सैंडविच अच्छे से सीख जाए और अंदर से जो चीज़ है वो अच्छे से चिपक जाए। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने इसको सेक लिया है। साइड से अच्छा सा क्रिस्पी हो गया है, अच्छा सा ब्राउन कलर आ गया है, इसको निकाल लेते हैं। इसी तरीके से हम दूसरा अपना सैंडविच सेक के तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए ये हमारा सैंडविच बन के रेडी है। बहुत ही क्रिस्पी है ऊपर से। ये देखिए बहुत ही अच्छा सा दोनों साइड कलर आया है। अब इसको मैं कट करके दिखाती हूँ आपको।
तो आप चाहें तो चीज़ के साथ बनाएं इस सैंडविच को, आप बिना चीज़ के बनाएं, बहुत ही टेस्टी बनता है। ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत नहीं होती सैंडविच को बनाने के लिए और बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है। ये देखिए, ये हमारा चीज़ मेल्ट हो गया अच्छे से, बहुत ही अच्छा हमारा सैंडविच बन के तैयार हुआ है। आप इस onion tomato sandwich की Recipe को ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। चैनल पे पहली बार आएँ तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। And thanks for watching this video.